गुड मॉर्निंग बच्चों, कक्षा दस की हिंदी क्लास में आपका एक बार फिर से स्वागत है। बच्चों चलिए Mata ka Aanchal पाठ का सारांश देखते हैं। आधा आपने सुना सारांश उसका, आधी कहानी रह गई थी, आधी स्टोरी बताना। चलिए अब हम उसी बात को आगे बढ़ाते हैं। तो बच्चों अब तक की स्टोरी में आपने ये देखा कि जो लेखक हैं उनका अपने जो है पिताजी से बेहद लगाव था। अभी तक जो दिखाया गया था उसमें ये दिखाया गया कि उनको अपने पिताजी से बेहद लगाव था और लेखक के पिताजी भी उनसे बहुत प्यार करते थे। यहाँ तक कि वे उनके दोस्तों के साथ उनके छोटे मोटे जो खेल हैं उनमें भी शामिल हो जाते थे, उनके हर खेल में भी रुचि लेते थे और कभी उनको डांटते नहीं थे। कुछ भी करें, कितनी भी बड़ी गलती कर दें, उनके पिताजी उन्हें कड़ी आवाज़ में कभी डांट नहीं लगाते थे, हमेशा वे उनको प्यार से समझाते थे। अब देखिए एक स्टोरी मैंने आपको बताई नहीं, आपने उनकी बचपन की शैतानियाँ और जो भी उनकी मस्ती शरारतें बहुत सारी सुनी। एक चीज़ मैंने आपको नहीं बताया, चलिए उसको भी सुन लेते हैं। जब आम की फसल लगती थी तो आम की फसल के समय कभी-कभी खूब आंधी आ जाती है। जैसा कि आप जानते होंगे गर्मियों में आंधी पानी आता है, जब आम फलते हैं पेड़ों में तो उस वक्त का महीना जो होता है मई जून का होता है और इस महीने में आंधी आती है। तो बच्चे ऐसी शरारती होते हैं कि जब आंधी आती है तो बच्चे दौड़ पड़ते हैं बागों की तरफ। अभी के बच्चे आंधी आती है तो घर में कैद हो जाते हैं, लेकिन पहले के बच्चे दौड़ पड़ते थे बागों की तरफ और वहाँ एक जगह खड़े हो जाते थे। जैसे आंधी समाप्त होती थी तो ये क्या करते थे, वो जो आम जो नीचे गिर जाते थे चुन चुन कर आम खाते थे। एक दिन ऐसा भी हुआ था कि एक दिन आंधी आई और फिर बारिश भी होने लगी और फिर बिजली भी चमकने लगी। लेकिन जैसे बारिश बंद हुई, बच्चे जो बाग में पहुंच चुके थे उन्होंने वहाँ देखा कि पूरी बाग में बारिश के बाद वहाँ पर बिच्छू रेंग रहे थे। बिच्छू को देखकर बच्चे डर गए और डर कर भाग गए। अब देखिए, अब कहानी में फिर अगला मोड़ आता है। भाग जाते हैं बाग में, बिच्छू को देखकर डर रहे होते हैं, ये भाग जाते हैं डरे हुए से, घर जा रहे होते हैं। लेकिन रास्ते में इनको लड़ एक तिवारी जी थे जिनका नाम मोसन तिवारी था और वो मिल जाते हैं। अब उन्हें देखकर बच्चे उनको चिढ़ाते थे। अब उनको देखकर बच्चे चिढ़ाने लगते हैं। एक बच्चा जिसका नाम उसमें बैजू था वो क्या कहता है, बुढ़वा बेईमान मांगे करेला का चोखा, कहकर चिढ़ाने लगता है, ऐसे गाने लगता है और उसे देखकर सारे बच्चे भी उसी के सुर में सुर मिलाने लगते हैं, बुढ़वा बेईमान मांगे करेला का चोखा।
तो मूसन तिवारी को बड़ा गुस्सा आता है इस तरह से। और वे क्या कहते हैं, पहले तो बच्चों को दौड़ाते हैं, मारने के लिए दौड़ाते हैं, लेकिन बच्चे भाग जाते हैं। फिर जब वो भाग जाते हैं तो ये जो तिवारी जी थे, वे पहुँच जाते हैं उनके स्कूल, पाठशाला पहुँच जाते हैं। और फिर जाकर उनके अध्यापक से मतलब टीचर से शिकायत करते हैं। तो अध्यापक ने लेखक को खूब पीटा उस दिन। और जब ये खबर उनके पिताजी को लगी मतलब गाँव में ही पाठशाला था उनका तो इस पाठशाला की खबरें तुरंत घर पहुँच जाया करती थी, लोगों का आना जाना था पाठशाला तक। जब ये खबर पिताजी तक पहुँची तो पिता पिताजी दौड़े दौड़े विद्यालय गए और उन्होंने अध्यापक से विनती की, उनके आगे हाथ जोड़ा और फिर लेखक को वे घर ले आए। और फिर लेखक रोते हुए पिताजी की गोद में घर आ रहे हैं, लेकिन जब वे घर आते होते हैं तो रास्ते में उनके जो दोस्त मित्र हैं, मित्र मंडली उनकी खेल रही होती है। और जैसे ही वे अपने मित्रों को देखते हैं, दोस्तों को, वे अपना रोना भूल जाते हैं और फिर उनके साथ खेलने में मग्न हो जाते हैं। अच्छा फिर वे लोग क्या करते हैं? वे खेतों में चले जाते हैं और चिड़ियों को पकड़ने की कोशिश करने लगते हैं। चिड़िया उनके हाथ में नहीं आती है, उड़ जाती है चिड़िया। जब चिड़िया उड़ जाती है तो ये क्या करते हैं, टीले पर आगे बढ़कर एक चूहे के बिल में, बिल के पास पहुँच जाते हैं और उनमें, उस बिल में पानी डालने लगते हैं। मतलब उस बिल में पानी डालने का कोई मतलब नहीं था, लेकिन अब नादान बच्चों के मन में वो शैतानी, अब वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो ऐसा करेंगे ही। वो चूहे के बिल में जब चिड़िया नहीं पकड़ पाते तो चूहे के बिल के पास जाते हैं और चूहे के बिल में वे पानी डालने लगते हैं। और वास्तव में वह चूहे की बिल नहीं थी, वहाँ पर एक जहरीला सांप रहता था। जब आ, बहुत सारा पानी ये लोग डाल देते हैं उस बिल में तो उसमें से एक सांप निकल कर बाहर आता है। सांप को देखते ही डर के मारे सारे बच्चे भाग खड़े होते हैं। और लेखक जो था, लेखक भी अभी बच्चे ही तो थे, लेखक भी गिरते पड़ते मतलब कांटों से उलझते लहूलुहान होते घर पहुँचते हैं। और जब घर पहुँचते हैं तो सामने उनके पिताजी बैठे हुए थे। पिताजी को बैठे देखते हैं, हालाँकि वे अपने पिताजी के साथ बहुत समय बिताते थे, लेकिन उस उस दिन वे पिताजी की तरफ़ ध्यान नहीं देते। वे सीधे अंदर चले जाते हैं, घर के अंदर माँ के पास जाते हैं और जाकर माँ की गोद में छिप जाते हैं। माँ उन्हें मतलब उनकी धूल साफ़ करती हैं और अपने आंचल में उन्हें समेट लेती हैं और फिर थोड़ी देर बाद इनको थोड़ा सा मतलब अच्छा महसूस होता है माँ की माँ की गोद में इन्हें सुरक्षा का एहसास होता है। फिर माँ उठकर जाती हैं हल्दी लाती हैं, हल्दी गरम करके इनकी जो चोट थी इनके घाव पर हल्दी लगाती हैं। तो यहाँ पर ये कहानी ख़त्म हो जाती है। देखिए, यहाँ पर लेखक ये जो Mata ka Aanchal शीर्षक था, लेखक ये बताना चाहता है इस शीर्षक के द्वारा, इस कहानी का जो उसने अंत किया लेखक ने, उसके द्वारा ये बताना चाहता है लेखक कि व्यक्ति जो है पिता से कितना भी, बच्चा पिता से कितना भी क्यों ना जुड़ा रहे, कितना भी उसे अपने पिता से प्रेम क्यों ना रहे, लेकिन जब मुसीबत आती है तो वह आकर माँ की गोद में ही सहारा लेता है और और अंत में माँ का आंचल ही उसे प्यार और सुकून देता है। बेशक लेखक पहले पिता से ज़्यादा जुड़ा था, पिता का जो प्यार दुलार वो उसे ज़्यादा मिला था, लेकिन मुसीबत के वक्त लेखक अपने माँ के आंचल में ही अपने को महफूज पाता है। उसे लगता है कि माँ के आंचल से महफूज जो आशियाना है वह दुनिया में दूसरा कोई नहीं है। तो यहाँ पर यह जो प्रसंग है अत्यंत मार्मिक हो जाता है। वास्तव में यहीं पर जो लेखक है वो बताना चाहता है कि दुनिया में माँ से बड़ा कोई नहीं होता और वास्तव में जो एक बच्चे का और माँ का जो रिश्ता होता है वो दुनिया के सारे रिश्तों से बड़ा होता है। दुनिया, बच्चा जो है या इंसान जो है कितना भी आगे क्यों ना बढ़ जाए, कितना भी तरक्की क्यों ना कर ले, उसके आसपास उसके चाहने वालों की कितनी भी भीड़ क्यों ना लगी हो, लेकिन उसे माँ जैसा सच्चा स्नेह, सच्चा प्यार, सच्चा दुलार कोई और नहीं दे सकता। तो यहाँ पर ये कहानी ख़त्म हो जाती है बेटा। और यही जो है जो Mata ka Aanchal शीर्षक था, वास्तव में जो माँ की श्रेष्ठता है, बच्चे के जीवन में माँ की जो उपयोगिता है, उसी को सिद्ध करना, माँ के महत्व को बताना ही लेखक का मुख्य उद्देश्य रहा है। और ये जो शीर्षक है आ, उसमें उस शीर्षक की सार्थकता में लेखक को पूरी सफलता मिली है। जैसा कि Mata ka Aanchal शीर्षक रहा है और जैसी जो स्टोरी रही है और उसका जो इंड होता है, मतलब स्टोरी की समाप्ति जो होती है, तो अपने में शीर्षक को वो चरितार्थ कर जाती है। हालाँकि आरंभ में ऐसा लगता है कि यहाँ पर सिर्फ बच्चे की शैतानी, उसकी मस्ती और उसका पिता के साथ लगाव दिखाया जा रहा है, लेकिन कहानी जब अपने अंतिम पड़ाव पर पहुँचती है तो वो जो माँ का आंचल है, माँ का ममतामयी आंचल है, वहाँ जाकर बच्चे को सबसे ज़्यादा सुकून मिलता है। तो यहाँ जो शीर्षक था इस कहानी का, वो चरितार्थ हो जाता है और वो कि ये शीर्षक सार्थक है। तो अभी के लिए इतना ही। धन्यवाद बच्चों।